भाई लोग, आप लोग एक कहावत सुने होंगे कि शेर अकेला रहता है झुंड में नहीं। इसी कहावत का गलत मीनिंग निकालकर कुछ भोजपुरी इंडस्ट्री में लोग बड़बड़ा रहे हैं, उन्हीं के जवाब के लिए मुझे इस वीडियो को बनाना पड़ रहा है। आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा, उन लोगों को काफी अच्छा जवाब मिलने वाला है। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर भोजपुरी इंडस्ट्री की सभी महत्वपूर्ण खबरें आपके लिए आपका दोस्त हमेशा लाता रहता है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल भोजपुरिया जहान में। आज के इस वीडियो में आप लोग को बता दें कि कहा जा रहा है भाई लोग कि शेर अकेला रहता है झुंड में नहीं, यानी कि जो आज अवार्ड शो होने वाला है कोलकाता में, उसमें सब लोग झुंड में जा रहे हैं, तो उन लोगों की तुलना समझ जाइए क्या से किया गया है। और शेर भोजपुरी इंडस्ट्री में तो एक ही शेर है जिसको जंगल में कोई पूछ भी नहीं रहा है, तो ये कैसा शेर है भाई जिसको जंगल में कोई पूछ ही नहीं रहा है। तो लोग कह रहे हैं कि शेर अकेला रहता है झुंड में नहीं, मतलब ये चीज सूट नहीं कर रहा है। शेर क्या होता है? शेर जंगल का राजा होता है, और जंगल का राजा को तो सभी लोग को तो रिस्पेक्ट देना चाहिए भाई। किसी सभा में अगर राजा नहीं आए तो वो सभा कैसे संपन्न होगा? और यहाँ पर तो उल्टा ही हो रहा है कि वो शेर को कोई पूछ ही नहीं रहा, तो ऐसा शेर बनने का क्या जरूरत जब हमारा कोई वैल्यू ही नहीं रह जाएगा। तो ऐसा शेर भी अच्छा नहीं लगता है। और जो ये तीन चार को चमचा लोग कर रहे हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री का शेर अकेला है बाकी झुंड में सब जा रहे हैं, तो एक बात उन लोगों को बता दूं कि भाई मतलब इज्जत बचावे के भी सीमा होला। मतलब ई डायलॉग तुम लोग पे सूट नहीं के करत कि शेर अकेला होता है बाकी झुंड में जाते हैं, ये तुम लोग पे सूट नहीं कर रहा है। एक बहुत ही प्रसिद्ध कहावत है कि अंगूर ना मिला तो अंगूर खट्टा। मतलब लोमड़ी एगो अंगूर लेवे गई रहे, ओकरा जब अंगूर देखलस कि खूब फरल बा, आ मतलब उछल कूद के खूब कोशिश कैलस कि हमरा के अंगूर मिल जाओ, लेकिन ना मिलल ओकरा अंगूर। तो वो कहती है लोमड़िया कि अरे जाए दा, ई अंगूर खट्टा होई, एकरा से का जरूरी बा, आ वहां से चल दिलस। तो हमारा कहल गइल बा कि ए, अंगूर ना मिलल तो अंगूर खट्टा बा। वही हाल भोजपुरी इंडस्ट्री में होता, अगर बुलावल ना गइल तो शेर अकेला बा भाई लोग, बाकी तो सब झुंड में आज जाते बाड़े। लेकिन इन लोगों के बात पे ध्यान नहीं देना है, छोड़िए बेचारे लोग का कुछ तो कहने का मौका दीजिए, मतलब कुछ तो कहो कि अपने दिल को सुकून मिला है। दुख में है कुछ बोलेंगे, उनकी बातों को बुरा नहीं मानना है। बस आप लोग अगर कोलकाता के अगल बगल कोई भी भाई इस वीडियो को देख रहे हैं तो आज चल जाइएगा, एकदम एकदम मस्त वाला अवार्ड शो होने वाला है। सारे एकदम dinesh lal yadav, khesari lal yadav, रवि किशन, मनोज तिवारी और क्या बोलते हैं बॉलीवुड के बहुत ही प्रसिद्ध गुरु गोविंदा जी आ रहे हैं khesari lal yadav का, तो आप लोग जरूर जाइएगा देखिए। और एक बात जाते जाते और कहना चाह रहे हैं कि ये सब बोलने से पहले एक बार ध्यान दे दो कि मनोज तिवारी, रवि किशन, dinesh lal yadav निरहुआ जो जो भोजपुरी को इतना आगे बढ़ाए हैं और भोजपुरी के सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति हैं, इन लोगों के बारे में भी सोचा करो।
ये नहीं कि अपने शेर के झुंड में तुम भोजपुरी के अच्छे अच्छे दिग्गज लोगों को भी यहाँ पर तुम कुत्ते से तुलना करोगे। ये बहुत ही गलत कर रहा है जो भी कर रहा है, और उसी के जवाब के लिए मैं इस वीडियो को बनाया। मैं किसी भी व्यक्ति विशेष के रूप में इसको टारगेट करके नहीं बनाया हूं। अगर किसी को बुरा लगा तो माफ कीजिएगा, ये कहना जरूरी था इसीलिए मैंने कहा। चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी दोस्तों को दिल से धन्यवाद।